नमस्कार जेविटी अध्यात्मम में आपका स्वागत है आपके साथ मैं हुआ अंकेता। 15 मार्च से 17 अक्टूबर तक रहेंगे। शनी ग्रह इस वक्त कुम्भ राशी में संचार कर रहे हैं जिसका छे राशियों पर सकरात्मक प्रभाव देखने को मिलेगा और इनकी किस्मत चमक उठेगी। तो आएए जानते हैं कौन सी हैं वो राशियां। मेश राशी शनी का शदभीशा नक्षत्र में गोचर मेश राशी के जातकों के लिए शुब रहेगा। शेत्र में उन्नती मिलेगी, मान सम्मान में बढ़ोत्री होगी, नया व्यापार शुरू कर सकते हैं। आर्थिक स्थिती में सुधार आएगा। मिथुन राशी के जातकों के लिए शदभीशा में गोचर शनी की धैया से राहा देने वाला साबित होगा। इस अवधी में आर्थिक लाप हो सकता है। लंबी यात्रा की योगपन रहे हैं। भागी का साथ मिलेगा। सिंग राशी शनी का गोचर सिंग राशी के जातकों को नौकरी में काम्यापी दिलाएगा। स्थान परिवर्तन के योगपन रहे हैं। पदोनती हो सकती है। इस अवधी में व्यापारियों को मुनाफ़ा होगा। घर परिवार में सुक शांती बनी रहेगी। तुला राशी के जातकों में ये अवधी विशेश फलकारक साबित होगी। करियर में सफलता मिल सकती है। छात्रों के लिए भी समय शुब रहेगा। व्यापारियों के लिए लाप की योगपन रहे हैं। नौकरी पेशा के लिए समय अनुकूल है। धनुराशी के जातकों के लिए शनी का शदभीशा में जाना शुब साबित होगा। नौकरी में सकरात्मक परिनाम देखने को मिलेंगे। आय में लाप मिलेगा। पदो नती के योगपन रहे हैं। कारुबारियों को आर्थिक लाप मिलेगा। मकर राशी के जातकों के लिए खास्तोर से व्यापारियों के लिए शदभीशा नक्षत्र में शनी का गोचर लाप दायक सिद्ध होगा। व्यापारियों के लिए समय अच्छा रहेगा। मुनाफे की योगपन रहे हैं। इस अवधी में आपको आपकी मेहनत का फल तो होगा। नमस्कार।